राश्ट्र कभी मंच में मेरा मगद ने गी आपके समक्ष तो समय हो चुका है देरी के लिए में माफी चाता हूं गृपा इस मंच में मेरी प्रतिक्रिया देने के लिए आप लोग को पस्तित हो जाए और आश्रवाद देने के लिए आप लोग होसला अब जाए के लिए मेरा साथ बने रहे मेरा मगद ने की किनौर से मेरी आवाज आ रही है तो कृपा मुझे सर मैसेज के द्वारा बताएंगे इस मंच के जो संस्तापक और जो परांत अध्यक्ष है संदीब शर्मा जी उनसे निवेतन है मेरी आवाज आ रही है तो कृप्या मुझे बताएंगे मैं आगे की रूप रेखा और आगे की जो भी मेरी आज की प्रस्तुति है मैं आपके समक्ष रख सकूं संचित शर्मा जी मेरी आवाज आ रही है कृपया एक बार बता देंगे अगर मेरी आवाज आ रही है तो मैं नमस्कार धन्यवाद मेरा मगदनेगी किनोर से राष्ट कभी मंच में जो मेरी आज की प्रस्तुति के लिए मुझे बता गया है मैं राष्ट कभी संगम हिमाचल परदेश के सभी जितने भी इस मंच को संचालन कर रहे हैं मैं उनका तेह दिल से धन्यवाद करता हूँ और आशिरवाद चाहता हूँ कि आज के मंच में मैं आप लों के समक्ष जुडा रहा हूँ और जो भी गती भी दिया हम साहिते के द्वारा लोगों को परेड़ना देते हैं या फिर हम उन्हें बताते हैं अपने काबे के द्वारा कभीता के द्वारा मैं आज आपके समख्ष रखना चाहता हूँ और मुझे आशिरवाद दीजेगा और पहले मैं परीचे कराना चाहता हूँ मैं राम बगत ने की किनोर से हूँ मैं वैसे कभी नहीं हूँ कभी नहीं हूँ कभी ये एक जब 2010 में मैं फेस्बुक में काम कर रहा था तो मुझे आईडी बनाने नहीं आती थी तो मेरे दोस्तों ने राम बगत के आगे कभी लगा दिया असल में मैं चोटी मोटी रचनाए पंदर अगस्त छेवी जनवरी में मैं देता रहता था तो लोगों को लगता था कि मैं कभी हूँ तो जब मेरी आईडी बन रही थी तो मेरे जितने भी दोस्त है बच्चों ने मेरी जो है नाम के आगे कभी लगा दिया और ये मेरा सार्थक रहा कि जैसी नाम के आगे कभी रहा मैं आप जैसे कभीयों के साथ जुड़ता रहा मेरा स्वाब हाग्या है आज मैं आपनों के स जुड़ कर कुछ सीख रहा हुं और इस सहहिते के लिए में जितना भी युगदान हो सकता है 欠क्षम बनने के लिए दिया कोशिश कर रहा हूं तो ये मेरा परिच्चे था, मैं कभी नहीं हूँ, कभी मेरा जूड़ चुका था, और सार्थक बन गया, और मैं आपनों के साथ हूँ, समक्ष हूँ, मेरा स्वाभा गया है, तो शर्मा संदीब जी नमस्कार, आपके सोजाने से जो कारे करम हो रहे, मैं देखता रहता हूँ, जब जब मेरे को फुरसत मिलता है, मुझे जब मैं कभी के नाम से फेस्वुक में चलता रहा, तो मुझे कभी समझकर काफी साहिते लोगों ने मेरी रचनाओं को पढ़ना शुरू किया था, तो उस समें मेरी काफी गलतियां होती थी, जिसमें मुझे आदर्निय राजिंद उत्म जी और आदर्निय विरिंदर शर्मा जी, आदर्निय प्रमोज जी जो मुझे हर वक्त मुझे सपोर्ट करते रहते, आदर्निय विकरम जी जो मुझे हर वक्त सपोर्ट करते रहते, मैं उनके सहयोग से आज इस मंच पर आप लोगों के समक्ष अपनी रचनाओं प्रस् जो भी है में अपनों के समख सीख रहा हूं इस मेरा स्वाब भगया है कि आप लोगे ने मुझे किनौर का मुझे एक महत्पुरन पद दिया है अध्यक्षपत का जो जो हमारे राष्टे कभी मंच के लिए मुझे किनौर से आप लोग ने चुना है मैं चाहता हूं कि इसको मैं भरपूर तरीक से इसका मैं इसमें सेवा करूँ और अगर कोई किनौर से जो मेरा लाइब देख रहा हो मैं उनसे भी निविदन करता हूं तो कृपया आकर साहिते म को नहीं है अगर आप अध्यक्षपत बनकर इस मंच के संचालन करना चाहते तो मुझे कोई बुराईनी कोई बी किनौर के जितने भी जुड़ना चाहते हमारे साहिते में हमारे हिमाचल को आगे ले जाए किनौर से लेकर जितने भी हमारे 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 जीले है सब हम एक है हाईए हम साहित्य में एक जुड़कर एक मिलकर सभी काम करें तो विकाश गुपता जी नमशकार और किनौर प्रभू निर्मोई जी नमशकार तो मैं अनुमती चाहता हूँ आज का मैं पहला रचना सुनाता हूँ कोरोना काल में शायद सभी सुरक्षित होंगे सभी अच्छे मैं सभी साहित्यों को इसके लिए धन्यवाद करता हूँ सभी सभी लोगों ने अब अपने पेच के माधियम से कोरोना से लोगों को जागरत किया है मैं उन कोरोना वारियर का भी धन्यवाद करता हूँ जो इस जो दिन रात हमारे लिए लगे है पुलिस होगे डॉक्टर हो प्रतिकेरिया सब को दे रहे हैं तो मैं उन सब का धन्यवाद करता हूं। आए इससे पहले कि मैं पहली रचना सुनाओं और शेड से आगाज करता हूं। थोड़ा आइस्ता चल एक अंदी दोड़ है यहां किसको खबर कौन किस रहा पर है यहां खड़ा किसको खबर ऐ जिन्दगी थोड़ा आइस्ता चल। तो मैं आगाज करता हूं पहली रचना से शुरुआत करते हैं आज का जो गुरू पर वतिवार है गुरू के लिए नमन औ और हमारे गुरू से पहले में प्रभू परमात्मा के उपर चंद लैन कवीता लिखिये मैं वो आपके समक्ष रखना चाता हूं कृपा है प्रभू तेरी ये मेरी रचना है कृपा है प्रभू तेरी तुमारी जो ये खोपसरत दुनिया बनाई और हमें देखने समझने का आवसर मिला। कृपा है प्रभू जो ये खोबसर दुनिया तुमने बनाई। यहां सब है सुख दुख जनम मृत्यु अपने पराए दोस दुश्मन पशु पक्षी बहुत कुछ बनाया है प्रबुश दुनिया में तुमने पर इंसान को मौ से ही जनम क्यों दिया यह मौ बहुत कुछ बनाया है प्रबुश दुनिया में तुमने पर इंसान को मौ से ही जनम क्यों दिया यह मौ बहुत दुखदाई है प्रबुश इस मौ ने कईयों के घर उजाड़े है हाँ इस मौ ने कईयों के घर उजाड़े है रामायन के राम लिला और महाबार्थ के क्रिशन लिला दोनों महों से महों में थे प्रथम ववा दित्य विश्वय युद भारत पाकिस्तान के रोज के जगड़े देवरानी जठानी के रोज के जगड़े सास बहु के रोज के किसे भाई बहन भाई भाई के घर के इससे प्रथम व दित्य विश्वय युद भारत पाकिस्तान के रोज के जगड़े देवरानी जठानी के रोज के जगड़े सास बहु के रोज के किसे भाई भाई के घर के इससे और भी बहुत कुछ दिया है इस माया में बस ये मौ जो दिया है प्रबू बस ये जो मौ दिया है प्रबू वो सबसे बड़ा दुश्मन है कृपय है प्रबू तुम्हारी जो ये खुपसरत दुनिया बनाई और हमें देखने समझने का आउशर मिला तो ये प्रबू के उपर था कि इसी दुनिया में हम किस प्रकार के मौ में हम गए है आज रामायन महावारित में हम देखते आये कि सारे कुछ हम मौ से ही मौ के कारणी ये सब हुआ था तो आएए मैं आगे की और जाता हूँ कि हम समाज में जुड़े तो समाज में रिश्वत एक ऐसा चीज है जो हमारे को जंगजोर देता है हमें आगे बढ़ने नहीं देता है हम किसी भी विभाग में जाते तो रिश्वत को मड़े करीब से देखते है तो आएए मैं छोटी सी रचना के दोरा में आपको रिश्वत की और ले जाता हूँ मैंने रिश्वत को करीब से देखा है मैंने रिश्वत को करीब से देखा है हर वक्त हर जगा मुँँ खुलते वे देखा है मैंने रिश्वत को करीब से देखा है हर वक्त हर जगा मुझ खुलते वे देखा है कोई ऐसा भी भाग नहीं हाँ कोई ऐसा भी भाग नहीं जहां पैसे का जोड़ नहीं कोई ऐसा भी भाग नहीं जहां पैसे का जोड़ नहीं कोई ऐसा अफसर चपरासी नहीं कोई ऐसा अफसर चपरासी नहीं जो रिश्वत की मांग ना करें, मेरा टेंट का व्यवसा है, हाँ मेरा टेंट का व्यवसा है, थोड़ा थोड़ा रोज में कमाएं, मेरा टेंट का व्यवसा है, थोड़ा थोड़ा रोज हम कमाएं, सरकारी टेंट जहां लगें, सरकारी टेंट जहां लगें, वहां भी हमसे र मेरा ठेकेदारी है पेशा, यहां तो रिश्वत खोरों को रोज देखा, मुझे मिले या ना मिले, विभाग के करमचारियों का रोज मूँ खुले, मैंने रिश्वत को करीब से देखा, विभाग के करमचारियों के रोज मुझे खुले, यही से लेकर उपर तक रिश्वत चलता, मजबुरन देना होता है, तब सब को रिश्वत, रिश्वत ना दो तो काम ना होता, आपका कोई बिलपास ना होता, रिश्वत ना दो तो काम ना होता, आपका कोई बिलपास ना होता, दुकान का करजा, बैंक का लोन, बच्चों के फीस और बीबी का टोन, बच्चों के फीस और बीबी का टोन, कहां जाए मर्द बेचारा, रिश्वत ने ऐसा घिराया देखिएगा, कहां जाए मर्द बेचारा, बीबी ने भी तो अब रिश्वत लेकर हमें माँ डाला, मागती है, वो कभी करवा चौत पर सूट होगे, एनिवर्सिर पर आपके काँ जाए मर्द बेचारा, बीबी ने भी अब तो रिश्वत से माँ डाला, दोस्त भी काम कराएंगे तो कोई काम नहां rulerगा बोतल कोई काम करवाना है, तो रिश्वत लेना उने शर्म नहीं, नेता की तो क्या बात करे, धूनिया उनकी कर्टूत को जानती है, प्रीमिका के भी नखरे ज्यादा हाँ प्रेमिका के भी नखरे ज्यादा यहां भी रिश्वत है आदा बिना फूल दिये या बिना चाय पिलाए आपके साथ डेट पर नहीं जाएगे खुश करना प्रेमिका के भी नकरे जादा यहां भी रिश्वत है आदा खुश करना हो सर जुकाओ प्रेमिका को मोटर कार में गुमाओ मैंने रश्वत को करीब से देखा है मंदिर का पुजारी भी कम नहीं आप देखते होंगे मंदिर का पुजारी भी कम नहीं, बिना दक्षिन के हवन जप नहीं, मंदिर के पुजारी भी कम नहीं, बिना हवन के जप नहीं, GST आकर और बोज पढ़ गया, मर्द बेचारे पर जी, GST आकर और बोज पढ़ गया, मर्द बेचारा अब सौ से साट पर हो गया, सौ उसकी उसकी उमर थी, अब साट पर हो गया, देखे रिश्वत ने ऐसा हाल किया है क्या रिश्वत की अब गुनगान करूं, जब से बड़ा हुआ हूँ, रिश्वत को ये देखते आया हूँ मैंने रिश्पत को करीब से देखा हुआ हर वक्त हर जगा मुझ खुलते वे देखा है धन्यवाद शिपशेन कुमार जी और आधर्निय उत्यम जी मेरा माग देशन हमेशा करते रहते हैं मैं उनका बहुत बहुत धन्यवादी हूँ हमारे देश को आज जो चला रहे है, डॉक्टर है जो आज के टाइम में और हमारे पूलिस प्रशाशन है और ड्राइवर है, पत्रगार है, इस पीच में किसान भी है जो इस मामारी में काम कर रहाए आए किसान पर मैं एक छोटी सी रचना प्रस्तित करता हूँ पत्रिली धर्ती को समतल बनाओं, बीज बोकर उसमें अनोगाओं, सूखी और बर्साथ से उसे बचाओं, मार्किट में लाकर तुम सब का पेट बराओं, हामें किसानों, अभागा किसानों अन के लिए बीज लाया, वहां भी लूट मचाया, फसल जब त्यार हुआ, कीड़े मकोडे ने उत्पात मचाया, फसल तबाई ना हो फिर दौई लाई, वहां भी हमने हर पल दोखा खाई, सबसीडी का लालच दिया, वहां भी खूब दोड़ भाग करवाया, जब फसल तयार हुआ, जब फसल तयार हुआ, कुदरत ने बहुत मजाग किया, आंधी तूफानों फिर से, आंधी तूफानों ने फिर से हमारे सपने चूर चूर किया, बचा कूचा जो खेत खले आनों में, हां बचा कूचा जो खेत खले आनों में, वो मार्किटों में ले आए, यहां भी उचित दाम ना मिले, तू किसान का चैरा कैसा के ले, ना बीज का मोल मिला, ना अपने मजदूरी मिला, हां मैं किसान हो, अभागा किसान हो, इस देश का नर्जीब किसान हो, पत्रिली दर्ती को समतल बनाऊं, बीज बोकर उसमें अनोगाऊं, सूखे और बरसात से उसे बचाऊं, मार्किट में लाकर तूम सब को पेट बराऊं, मैं अभागा किसान हो, इस देश का नर्जीब और अभागा किसान हो, असल में हमारे यहां पर कभी सम्मिलन बहुत कम होते हैं, तो इसलिए मैं हिचकर चाटा हूँ, तो यह आप लोग का एक आशिरवाद है, जो मैं आपके समक्ष बोल पा रहा हूँ, बच्चों के लिए मैंने कविता लिखी थी, असल में बच्चे बहुत प्यारे होते हैं, नटकट होते हैं, तो आईए मैं बच्चों के पर एक कविता आपको सुनाता हूँ, बोरिंग, बोरिंग, बच्चे कैसे बोर होते हैं, वैसे तो आज कल लॉग डाउन चला है, तो मुझे लगता है कि बच्चे बोर नहीं हो रहे हैं, पहाड़ों में जा रहे हैं, घुम फ आपके समच रखता हूँ, बोरिंग, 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 हाई बोरिंग, सकूल का हॉम वर्क है, बोरिंग, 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 हाई बोरिंग, सकूल का हॉम वर्क है, बोरिंग, घर में आओ, यूनिफॉरम बदलो, ना दो कर फिर हॉम वर्क कर लो, घर में आओ, यू जल्दी सो जाओ, शुबह उठकर फिर दूद्ध पी जाओ, शुबह उठकर दूद्ध पी जाओ, बोरिंग बोरिंग हाई बोरिंग, सुबह का दूद्ध पीना है बोरिंग, चुपके चुपके खेल खेला, मम्मी की गाली को जेला, बोरिंग बोरिंग हाई बोरिंग, मम्मी की गाली है बोरिंग पापा की चॉकलेट है बहुत प्यारी पापा की चॉकलेट है बहुत प्यारी मम्मी की लंच है बोरिंग पापा की चॉकलेट है बहुत प्यारी मम्मी की लंच है बोरिंग हम देखे काटून नेटवर्क हम देखे काटून नेटवर्क मम्मी देखे सास ब बोरिंग बोरिंग हाय बोरिंग ममी का सीरियल हैunta are watching Boring, boring, high, boring. School का homework है, boring. घर में आओ, यूनिफरम बदलो, ना दो कर फिर homework कर लो. Boring, boring, high, boring. School का homework है, boring. ये बच्चों पर छोटी से लाइन थी. आज कल तो lockdown है, बच्चे बहुत कुश है. आए एक सहीतेकार केलिए कलम बहुत महत्व परन होता है. कलम के जारे जरिये ही साहितेकार देश को जगाता है तो साहितेकार अपनी शब्दों की वावाई चाहता है वो अपनी वावाई नहीं चाहता तो इसलिए में उन साहितेकार के लिए चंद लाइन लिखा है जो भी देश के लिए वो अपना धिन रात काम करते रहते इसके मोबाइल को जीलते रहती है。 मैं अपने एक वैदा सुनाता हूं, मैं धिन रावाल मोबाइल के साख रहता हूं। और कुछ ने पुछ लिखता है। तो इसमें सबसे पहला योगदान मेरे मेरे वी-बी का है। तो मैं उनका बहुत भाट धन्यवात करता हूं. और साथ ही मेरे जितने प्रेमिजन है यार दोस्त है जिनोंने मुझे बीच बीच में मुझे प्रोसान करते रहे और साथ ही आपनों का जो ये सयोग मिला इसका भी मैं बहुत भाध धन्यावाद करता हूँ कभी की कलम मेरी ये शिर्चक है कभी कलम से बनता है कभी कलम से बनता है कभी अंतर आत्मा के शवदों से बनता है कभी कलम से बनता है कभी अंतर आत्मा के शवदों से बनता है कभी का सम्मान नहीं कभी के कलम के सम्मान करो कभी कलम से बनता है कभी अंतर आत्मा के शवदों से बनता है कभी का सम्मान नहीं कभी के कलम के सम्मान करो कभी के शवदों की तारीप करो कभी कुछ लेता नहीं बलकि समाज को देता है कभी के शब्दों की तारीफ करो कभी कुछ लेता नहीं कभी समाज को देता है नई रा नई सीख देता है खुद आग पानी से गुजर कर हाँ खुद आग पानी से गुजर कर दूसरों को जलने डूबने से बचाता है खुद आग पानी से गुजर कर दूसरों को जलने डूबने से बचाता है दर्द आसों को पी कर सब को दवा बताता है जहर का प्याला चकर दूसरों को जहर से बचाता है कभी कलम से बनता है कभी अंतर आत्मा के शब्दों से बनता है कभी का सम्मान नहीं कभी के कलम की सम्मान करो कभी के लिए कोई छोटा बड़ा नहीं कोई नेता नहीं कोई अभी नेता नहीं कभी सब को एक जैसा सम्मान देता कभी के लिए कोई छोटा बड़ा नहीं कोई नेता नहीं कोई अभी नेता नहीं कभी सब को एक जैसा सम्मान देता किसी भी धर्म जाती का हो किसी भी धर्म जाती का हो सब को आधर वो देता कभी प्यार दोस्ती अमन और शांती का पैगाम देता कभी प्यार अमन और दोस्ती का पेगाम देता मजब से बैर नहीं करता हाँ मजब से बैर नहीं करता मजब की सेर करवाता मजब से बैर नहीं करता मजब के सेर करवाता जहाना पहुंचे कभी जहाना पहुंचे रभी वहां पहुंचे कभी कभी का सम्मान नहीं कभी के कलम के सम्मान करो कभी का सम्मान नहीं कभी के कलम के सम्मान करो कभी का नहीं कभी के शब्दों की तारिफ करो कभी कलम से बनता है कभी अंतर आत्मा के शब्दों से बनता है कभी का सम्मान नहीं कभी के कलम के सम्मान करो तो जितने भी साय्त-यकार है वो अपने लिए वावाओगाने चाहते है जो उनके शब्द है जो कल्म के लिए वावाओगाने चाहता है ताकिकस कल्म रुके नहीं मेनी जितने भी प्रोग्राम देखने हैं मैं सबसे निव PP Candain क 1 कि कभी की हमेसा होसला अब जाए करो इस से पहले कि मैं कुछ रचनाएं आपको सुनाओं आए चन्द लैन मैं आपको शेयर से आगाज करता हूं क्या लिखूं अपने जिंदगी के बारे में क्या लिखूं अपने जिन्दगी के बारे में मेरे दोस्त, वो लोग ही बिछुड गए जो जिन्दगी में कभी हुआ करते थे। प्यार होता है, सब के साथ होता है, लेकिन प्यार कभी मोताज नहीं होता, प्यार किसी के भरोसे जीता नहीं है, प्यार दो दिलों का मेल है, आए मैं इस कविता के माध्यम से प्यार पर प्रप्रकाश डालता हूँ, आशिरवाद दीजिएगा, प्यार किसी पर मोताज नहीं ह प्यार सुख दुख के बीच पनपता है प्यार घरता नहीं बढ़ता है प्यार किसी पर मौताज नहीं होता प्यार किसी को दर्द नहीं देता प्यार सुख दुख के बीच पनपता है प्यार घरता नहीं प्यार बढ़ता है हाँ प्यार मीरा है रादा है प्यार हीर है और रांजा है प्यार बरसता है गरशता नहीं प्यार बोलता है सुनता भी है प्यार फागुन है प्यार बसंत है प्यार जीवन है और अनंत है प्यार मुसकान है दर्द नहीं प्यार नरम है कठोर नहीं प्यार दूरियां नहीं नजदीकियां है प्यार मिठास की नदियां है जीव और जीने दो हां जीओ और जीने दो प्यार की मैफिल को बने रहने दो ना तीर से ना कमान से ना धन से ना सामान से जीतो सबका दिल प्यार से रहो सबके दिल में बस प्यार से रामगत का प्यार अपनों से सपनों से छोटों से बड़ों से आप सबसे आपके सपनों से प्यार किसी पर मोताज नहीं होता हां प्यार किसी पर मोताज नहीं होता प्यार किसी को दर्द नहीं देता प्यार सुख दुख के बीच पनपता है प्यार घरता नहीं प्यार बढ़ता है प्यार घरता नहीं, प्यार बढ़ता है धन्यवाद शशीपुनम जी, आदरने संदीब जी धन्यवाद ये मेरी प्यार के उपर अचना थी हाँ प्यार कभी घरता नहीं है, कभी बढ़ता जरूर है प्यार नरम है, कठोर नहीं हो सकता प्यार बढ़ने के रादेता है आए हम समाज में जी रहे हैं और हम दिन प्रति दिन समाज में कुछ चीजिगों से हम दूर होते जा रहे हैं जैसे हम बाजार में चाइनिज, मॉमो, तोपा, आदी चीजिगों का सेवन कर रहे हैं तो विशे है मेरा है महक रोटी तो यह मेरी चोटी सी रचना है आशिरवाद चाहता हूं महक रोटी की खतम हो रही है बर्गर बैड पीजा ने अब जगा ली है समय किसके पास आज रोटी बनाने सब खा रहे हैं चाइनिज खाने नाने की रोटी और दादी की रोटी आज के बच्चों को लगती है मोटी मोटी माँ आज टीबी फॉन में बैसता है पापा दोस्तों संग पार्टी में बैसता है यह लग बात है कि आजगर लॉग डाउन है माँ आज टीबी फॉन में बैसता है पापा दोस्तों संग पार्टी में बैसता है चूले से हम गैस में आगए हाँ चूले से हम गैस में आगए रोटी अब बोलो कौन बनाए चूले से हम गैस में आगए रोटी अब बोलो कौन बासमती की सुगंद बहुत भीनी भीनी आज बास्मती के सुगंद भहुत भीनी भीनी देखो आज कैसे सुगंद ने है रोटी चीनी जो मकिय ग्याउं की रोटी सेथ के लिए बहुत अच्छी आज फास्टपूर्ड ने सब की है खतम जिसे खाने से होता ने ठीक से हज़म जिसे खाने से होता ने ठीक से हजम, मैगी, नूडल्स, मॉमो और चौमिन, मैगी, नूडल्स, मॉमो और चौमिन, खतम कर रहे हैं हमारे हार्ट बिन, खतम कर रहे हैं हार्ट बिन, महेक रोटी की खतम हो रही है, बर्गर ब्रेड पी जाने जगा लिए, बर्गर ब्रेड पी आज आप लोग ने मुझे समय दिया और मैं बहुत का खुश किश्मत हूँ जो इस मंच का में स्वभाग्या बना आप लोग का आशिरवाद और आप लोग के आशिरवाद से मुझे किनौर का यगा दिर्षपत दिया है मैं चाहूँगा कि साइटे के लिए में यह काम करूँ हमारे देश के सैनिक आईए में कुछ सैनिकों पर विशार करते हैं हमारे देश के सैनिक पाकिस्तान चाइना जितने भी बौर्डर में काम कर लिए उनके लिए नमन करते हैं उनके बगएर हमारा साइट यह दूरा है उनके बिना हम भी दूरे है मेरा शिर्चक है मर देश के लिए हम आगे बढ़ेंगे देश के लिए हम मर मिटेंगे चाय हो हिमाचल कश्मीर और पंजाब देश में ना होने देगे हम किसी का दबाब देश को जुवल और समरिद बनाए आतंगवात का करो खात्मा कनकन में बसादो परमात्मा नशा मुक्तो देश हमारा आज के युका हो ये नारा देश प्रथा पर रोक लगाएं दिल से दिल को ही मिलाएं जन संख्या को अब न बढ़ाओ, परिवार नियोजन को अपनाओ, महंगाए फिर न बढ़ पाए, परिवार नियोजन को जब हम अपनाए, शिक्षा को बढ़ाना होगा, अनपर्ता को मिटाना होगा, जैहिंद का नारा हो, भारत देश हमारा हो, जैहिंद का नारा हो, भारत हमारा हो, देश के लिए हम आगे बढ़ेंगे, अपने देश के लिए मर मिटेंगे, चाहे हो ही माचल और कश्मीर और पंजाब, देश में न होने देंगी है, हम किसी का दबाब। आप लोग बोर होड़े होंगे, रचनाएं बार बार चल रही है, और तो इससे पहले कि मैं आपको रचना सुनाओं, एक छोटी सी लाइन में शेर आगाच कर रहा हूँ, मुझे उस अजनवी से इतना प्यार क्यूं है, इनकार करने पर भी चाहत का इकरार क्यूं है, उसे पाना तो मेरी किसमत में नहीं है, फिर भी हर मोड में उसका इनतजार क्यूं है, कोई रंग नहीं भरता है जीवन में, हाँ, आप देखते होंगे, जब या आप किसी के करीब होते हैं, तो धीरे धीरे वो आपसे दूर होता है, इनी विश्यों को लेकर मैं छोटी सी रचना आपके पास लेकर आया हूँ, कोई रंग नहीं भरता, कोई रंग नहीं भरता, अब सब बेरंग हो गए, कोई रंग नहीं भरता, सब बेरंग हो गए, कोई हाले दिल पूछता नहीं, सब अजनभी हो गए है, कोई बात नहीं कर कोई कॉल नहीं करता कोई मैसिज नहीं करता सब आगे बढ़ गए अब कोई मिलता नहीं जुलता नहीं सब बेदर्द हो गए अब अब इनसान इतना महान हो गया अपनों से दूर हो गया वक्त वक्त की बात है कभी दस पैसे से दुनिया खरीते थे आज हजार के नोटों से अपनों की खुश्यां भी नहीं खरीत सकते आज वक्त वक्त की बात है कभी दस पैसे से दुनिया खरीतते थे आज हजार के नोटों से अपनों की खुश्यां भी नहीं खरीत पाते कोई रंग नहीं बढ़ता सब बेरंग हो गए है कोई हाले दिल नहीं पोचता सब अजनभी हो गए है द्रियमा धन्यवाद राश्ट कभी संगम मंच और हमारे संदीव शर्माजी धन्यवाद और मुझे जो इस साइक्ते से जो पेरना दिया वैसे तो मैं लिखता बहुत बच्पन से था लेकिन लेकिन मैं लिखता रहता था मुझे मुझे में बहुत सारी कमिया थी मुझे ता थी गया मुझे व्याकरन का कोई अनुवब नहीं था मेरी शिक्षा जो दस्वी तकी रही है तो इससे आगे मैं पढ़नी पाया लेकिन जैसे में सूशल मीडिया एक हमारे ले बहुत एक वरदान बन चुका है फेस्वूक का मैं धन्यवाद करता हूँ जो जिसके माद्यम से मैं आज आपने रचनाओं को प्रस्तित कर रहा हूँ मैंने अपने नाम के आगे मेरे दोस्तों ने कभी लगाया था मैं कभी नहीं था हाँ छोटी मुटी रचनाए आशियर और शायरी में मंचों में सुनाता था तो जो मेरा कभी जो नाम के आगे लगा मेरा कसारतक हो गया सकारात्मक हुआ और मैं लिखता गया आप लोगों के आशिरवात से मैं अपनी गलतियों को सुधारता गया और आज आप लोगों का आशिरवात मुझे मिल रहा है मुझे भी आप लोगों ने एक साहित के लिए आगे काम करने के लिए सौपाया मैं चाहता हूँ कोई अगर किनवर वासी मुझे देख रहे हो तो कृपया मेरे साथ मंच के मेरे साथ जुड़े। किनवर के लिए काम करें और हीमाचल के लिए काम करें मैं आगरे करता हूँ और धन्यवाद मन्च का अभी शायद समय है तो मैं आपको कुछ और अचना सुनाता हूँ कोरोना काल है कोरोना काल में सबी लोगों ने कोरोना का कविताएं सुनाई तो मैं कोरोना पर सुनाना नहीं चाहूंगा क्यूंकि बहुत लोगों ने कोरोना पर सुनाया है अगर मैं ज्यादा सुनाऊगा तो इसका लाइगटिव एफेक्ट होता रह रहा है जितना हम कोरोना क कौरोना हमारों को पकल रखरे और मज़बूत को ड़रो न बूलें इसलिए मैंуж क्योंगर सध़िये कौरोन को घ्लत्र्व आपने ऐसे दर्सब्स करणा कॊंद करोना जया दान के दान अबुदे लिए OA JA ६न के बजन कर ले मानब शानती मिल जाएगी हरी बजन कर ले मानब शानती मिल जाएगी सुख दुख के रास्ते में जीवन के कठिन रास्ते में हरी बजन कर ले मानब शानती मिल जाएगी मीरा ने पाया श्री क्रिशन को सीता ने पाया श्री राम को श्री क्रिशन राम की भक्ती की रस पीजा शानती मिल जाएगी हरी भजन कर ले मानब शानती मिल जाएगी ये जीवन अनमोल है मानब न तु अब इनसान से बंधानब एक दिन तू भी मिट जाएगा, हाँ एक दिन तू भी मिट जाएगा, सब कुछ यहाँ छूड जाएगा, हरी भजन कर ले मानब, शान्ती मिल जाएगी, प्रभु भजन कर ले मानब, शान्ती मिल जाएगी, जाने से पहले मैं किनौर की आपको रूफ रेका, कविता के माध्य से आपको मेरा ँदिम से आपको सुनाऊं. आएए ये मेरी अंतिम रचना होगी और Psalag पर दिख राखनी जाओगा है। मेरी अंतिम रचना है किम अपने छेते फित्र करिगत है मैं परनी कुणहर को आपका बाृत है। किनवर का जो शेत्र भेल है चौसट जिरो एक किलोमेटर में भेला है और 2470 वर्ग में लग इसका एडिया है विपक्ष यहां पर जो हमारे एमले श्री जगतनेगी जी है जो कई सालों से हमारे किनवर में सेवा दे रहे भीपक्ष के नेता जो हमारे आदरने सुर्टनेगी जी है जो वबादेक शेह माचल परदेश से है तो दोनों का मैं नमन करता हूँ आईए मैं किनवर के बारे में आपको कविता के मादिम से बता प्यारा की नीवर हमारा सुदर की न नुल मारा चोरह से सुमरा तक पूरा की नुल हमारा तेडी मेडी सडके जगा जगा पर स्वागत द्वार थंडी थंडी हवा ये देवदार चिलगोजा के शाखाएं ठंडी ठंडी हवाएं, देवदा चिलगोजा के शाखाएं, कोठी में मा चंडी का विशाल हिर्दे की देवी, ये पियो में है कोठी, कोठी में चंडी का विशाल हिर्दे की देवी, बिन मा अगे ये मुरादे पूरी करती मा कोठी देवी, थानंग का महेशर किन और देपता का राजा थानंग का महशर किनौर देपता का राजा जो भी दुखी यहाँ जाता खाली हात न जाता माँ त्रंडा अगर देवी हाई सड़क में दर्शन रो देती आप आते आत जाते रहते हैं कि त्रंडा देवी हमारे मां तरंडा देवी हाईवे सडक में ही दर्शन रोज देती, महावार्त में वो चित्रा के नाम से कहलाती, निचार उशा माता का क्रिपा अपरमपार, जो भी भक्त वहाँ जाता, खुद को भागे शाली समझता, प्यारा की नौर हमारा, सुन्दर की नौर हमारा, यंग पाक आपनो काश्रिम, यहां मैश्वर जी कट गाओ, जगे का नाम है, यंग पाक आपनो काश्रिम, यहां मैश्वर जी कट गाओ, उर्नी मीरू यूला, यह मैश्वर जी जगाओ, यह दोनों मैश्वर जी है, दोनों भाई है, अलग अलग जगे पर रहते हैं, सभी दे आखतानों का हम पर रहता है कृप्रा बेशिस जगह जगह बूद्ध मठों डिो का भी होता सुन्दर परवेश प्यारा की नोर हमारा सुन्दर कीनोर हमारा उंचे उंचे परवतो पर बसे है सुन्दर गाओं हर तरप यहां हर्याली मिलता धूप में यहां च्छाओं किनर के लाश के दर्शन से मन प्रफलत हो जाता मनो कामना उसकी पूरी होती जो किनर के लाश की यात्रा करता सांगला मोरंग लाबरंग में विशाल कीला है यहां जो भी सकीलो को देखता ही रह जाता आईरा चंग वीशू फुलियाच यहां का तेवार है विशेश आईरा चंग वीशू फुलियाच यहां का तेवार है विशेश कोदा फापड़ा जों से बनता है यहां विशेश चुली बेमी अंगूर से बनते हैं विशेश शराब जिसे पीने से सहत नहीं होती खराब यूला कंडे का क्रिशन जील और ना कोई जील का क्रितम जील सेलानियों का मनमोग करती है प्राकृतिक क्रितम जील किनोर का साथी सतलुज हमारा किनोर का साथी सतलुज हमारा भावा नदी और बास्पा नदी ने भी किसमत हमारा समारा या नदियां तीन चार है कि नोर का साथी सतलुज हमारा बावा नदियों और बास्पा नदियों ने भी किस्मत हमारा सवारा कभी कभी इन नदियों से हमने कहर बहुत सहे है कभी कभी इन नदियों से कहर हमने बहुत सहे है फिर भी हमारे जीवन इन्हों नहीं सवारे है देवदार चिलगोजा ने किया है कि नोर करशिंगार सेब बादाम नास्पती बागीचे यहां के आदार आलू मतर साग सबजियों का होता खूब बेपार फल फसल आना जो से होता है खूब बंडार टोपी दोडू चोली यहां का है पेनावा उनी पजामा कोट पेंट को कौन नहीं जानता उनी पजामा कोट को कोन नहीं जान पाया रिबा अकपा कानम चांगो काजा और सुमरा प्यारा किनोर हमारा सुन्दर किनोर हमारा चोरा से सुमरा तक पूरा किनोर हमारा यह था हमारे किनोर के अपर मैं राष्टे कवी संगम का बहुत बहुत धन्यवाद करता हूँ जिनों ने आज मुझे यह मंच दे दिया और मैं आदन्य संदीब जी का बहुत बहुत धन्यवाद करता हूँ जिनों ने मुझे इस मंच के लिए आज पुकरा और प्रांद के अबाद्यक शिरी परताब जर्याल जी का भी धन्यवाद करता हूँ प्रांद के महा मंतरी सर्वेश कुमार मिश्र का भी बहुत धन्यवाद करता हूँ प्रांद के प्रवारी शिरी शक्ती चंदराना जी का भी धन्यवाद करता हूँ प्रांद के रखशक सर्टेंदर शर्मा जी का भी धन्यावाद करता हूं प्राँंत के माग धर्षक किलपती हमिर्पूर से प्रॉफेरसर स्पी बरसंथ का भी बहुत भाध धन्यावाद करता हूं और is यदि में शायर होता तो शायरियों से आप सबको मधोश कर लेता और यदि में गायक होता तो गायकी से आपको मधोश कर लेता कुछ भी ना होते हुए मैं बहुत कुछ हूँ हाँ कुछ भी ना होते हुए मैं बहुत कुछ हूँ कुछ भी ना होते हुए मैं बहुत कुछ हूँ आप सब करना हुआ तो क्या हुआ गर मैं अपने बीबी करते हूँ धन्यवाद संगम मंच का अराश्टे का भी संगम मंच का मुझे इस मंच दे दिया और आशा करता हूँ कि फिर आप लोग से कभी मुलाकात करूं रोग रोग मझे आशिरवाद दिया और इसके लिए सभी का मैं धन्याओत करता हूँ और उन साहित्यकारों को भी याद करता हूँ जिन्हों ने मुझे मार्ग दर्शिन दिया राजंदर पालंपुरू जी और अधरनिया विरिंदर शर्मा जी आधरनिया उत्यम जी आधरनिया प्रमो जी अब होद सारे ऐसे हैं जो मुझे अभी नाम नहीं आरे हुआ हर वक्त मारक करते हुआ। और संदीब शर्माजी जो मुझे होसला आप जाये करके, आज काम्मझे मुझे मन्चे परदान किया, इसके लिए । बहुत बहुत धन्यावाद करता हूँ, तो इसलिए अल विदा करता हूँ, अपना स्वास्ते का ध्यान रखे, अपने परिवार का ध्यान रखे, स्वाइते के द्वारा जो हम आप मिलकर जो समाज को पेड़ना दे रहे हैं, जो इसी लड़ाई में एक महत्परन योगदान कर रहे हैं, उसके लिए मैं सबका तैय दिल से धन्यावाद करता हूँ, मेरा मगतनेगी किन और से धन्यावाद, जाए श्री राम